हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है KIRAN CREATIONS में। आज हम बहुत ही सुंदर back neckdesign लेकर आई हूँ और यह डीप नेक पर हम बनाए हैं, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं कीजिएगा, इसमें हम स्टेप बाय स्टेप बताए हैं। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए कि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले गले का चौड़ाई ले लेंगे। तो गले का चौड़ाई लिए हैं हम ढाई इंच। गले का यहाँ पर लंबाई लेंगे तो गले का लंबाई यहाँ पे नाइन इंच हम लिए हैं, नौ इंच। और यहाँ पर भी ढाई इंच का मार्क लेते हुए एक सीधा लाइन खींच लेंगे, कुछ इस तरीके से। देखिए बॉक्स टाइप का बना लेंगे। और इसमें अब हम शेप देंगे तो यहाँ पे इस तरीके से शेप देना है। यहाँ से देख सकते हैं हम थोड़ा सा बाहर की तरफ निकालें, फिर यहाँ से राउंड शेप देंगे। अब यहाँ से सवा एक इंच पर एक और मार्क करेंगे, एक इंच टू पॉइंट के लगभग में देखिए यहाँ पे इस तरीके से मार्क कर लेंगे। तो अभी जो ऊपर लाइन खींचे हैं उससे थोड़ा सा बाहर ये जाएगा। देखिए यहाँ पे फिर हम थोड़ा सा उसको बाहर की तरफ खींच लिए और यहाँ से फिर राउंड शेप दे लेंगे। तो यहाँ पर राउंड शेप दे लिए। इसके बाद से पेपर पेस्टिंग ले लेंगे। तो इसको बीच में से हम फोल्ड कर लिए और फोल्ड करके नाखून से थोड़ा सा मार्क कर लिए हैं। उसके बाद से ब्लाउज पे इस तरीके से रख लेंगे और जो मार्क किए थे उसी मार्क पे इस तरीके से देखिए इस पर भी कर लेंगे। इससे क्या होगा, इस पर स्पष्ट दिख भी जाता है। इससे क्या होगा, फिर हमको दोबारा मेजरमेंट नहीं लेना पड़ेगा। और फिर एक इंच एक्स्ट्रा लेते हुए एक और यहाँ पर हम लाइन ड्रॉ कर लिए हैं और उसके बाद से यहाँ पर पिन लगा दिए हैं और इसका cutting कर लेंगे। तो सबसे पहले बाहर वाला लाइन पर cutting करेंगे, उसके बाद से सेकंड वाला लाइन पर cutting करेंगे। अब इसका भी cutting कर लेंगे। अब इसको और इसको दोनों को हम रख लेंगे और यहाँ पे हम अस्तर को ले लेंगे, जो ब्लाउज के में अस्तर कट किए थे उसको ले लेंगे और इसके ऊपर इस तरीके से रखते हुए प्रेस कर लेंगे, प्रेस करके चिपका लेंगे। तो देखिए हम प्रेस करके चिपका लिए हैं। अब यहाँ पे किनारी पर एक सिलाई चलाएंगे। तो दीदी देखिए हम कितना दूरी पर मार्क किए हैं, उसी मार्क के ऊपर सिलाई चला लेंगे। इससे क्या होगा, ब्लाउज धोने के बाद से ये पेपर पेस्टिंग है जो अंदर पड़े फोल्ड नहीं होगा। और आपके पास ज़्यादा अगर अस्तर का कपड़ा है तो अलग से भी आप गला पट्टी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए चारों तरफ हम चला लिए। उसके बाद मेन फैब्रिक ले लेंगे, उसको सीधा करके रखेंगे, इसके ऊपर ये अस्तर वाला पार्ट को रख लेंगे। अब यहाँ पर पिन लगा लिए और सिलाई चलाएंगे। तो यहाँ पे बकरम के ऊपर सिलाई नहीं चलाना है, एकदम बकरम से टच होते हुए सिलाई चलाना है। तो जिस शेप में है पेपर पेस्टिंग उसी शेप में सिलाई चला लेंगे।
अब यहाँ पे थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए बाकी के कपड़ा कट कर देंगे। थोड़ा सा कपड़ा छोड़ देंगे सिलाई के लिए। और यहाँ पे सबसे पहले कॉर्नर पे कट लगाएँगे, ध्यान रखते हुए सिलाई ना कटे। उसके बाद से चारों तरफ़ छोटा छोटा कट लगा लेंगे। इससे क्या होगा, आसानी से अंदर के तरफ़ पलट जाएगा। तब इसको यहाँ पर पलट लेते हैं। बहुत आसान तरीके से पलट जाता है। और पलटने के बाद आप चाहें तो इसके ऊपर प्रेस चला सकते हैं, नहीं तो एक प्रेस सिलाई भी लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर प्लेट पलट लिए हम। अब इसके ऊपर से देखिए एक एकदम किनारे पर प्रेस सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई को कंप्लीट कर लिए। अब यहाँ पे अस्तर को मेन फैब्रिक को एक ही एक दूसरे में अटैच करना है। तो चारों तरफ़ से इस तरीके से सिलाई चलाकर एक दूसरे में अटैच कर लेंगे। फिर साइड में जो थोड़ा थोड़ा कपड़ा बच रहा है उसको काट लेंगे। और पीछे का जो टक्स पॉइंट है उसके लिए यहाँ पर मार्क कर लेंगे। तो पहले से हम मार्क किए थे, उसको बस थोड़ा सा डार्क किए हैं। और यहाँ पे एक इंच हम एक्स्ट्रा लिए थे टक्स पॉइंट के लिए, तो उसको देखिए यहाँ पे सिलाई चलाकर उसको भी कंप्लीट कर लिए। अब यहाँ पे पेपर ले लिए हैं और जो बीच वाला पट्टी कट किए थे तो पेपर को हम डबल फोल्ड कर लिए हैं। ये पट्टी को इस तरीके से रख लेंगे। ऊपर से बिल्कुल मार्जिन नहीं बढ़ाना है। देखिए इधर से साइड से बढ़ा रहे हैं और नीचे से बढ़ा रहे हैं। तो यहाँ पे आधा आधा इंच के लगभग में एक्स्ट्रा पेपर को ले लेंगे। अब जो मार्क किए हैं उसी मार्क पे cutting कर लेंगे। तो cutting को कर लिए। अब यहाँ पे हम ढाई इंच देखिए, ढाई इंच चौड़ाई, ढाई इंच लंबाई, दोनों ढाई ढाई इंच है। और यहाँ पे इस तरीके से ट्रायंगल शेप बना लेंगे और पेपर पे रखते हुए सिलाई चला लेंगे। यह डिज़ाइन बहुत सुंदर बनकर तैयार होगा। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद ही कमेंट कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अब इसी तरीके से इन सारे टुकड़े को ट्रायंगल शेप बनाकर और इस पेपर पे सिलाई कर चला लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम कंप्लीट कर लिए इसको। और अब यहाँ पर डेढ़ इंच चौड़ा और ये पट्टी कट कर लिए हैं। यह गोल्डन कलर का फैब्रिक हम लिए हैं और इसको डबल फोल्ड कर लिए हैं। डबल फोल्ड करके और इस पर रख कर सिलाई चला लेंगे। तो सीधा तरफ़ से रखेंगे और थोड़ा सा मार्जिन भर का कपड़ा पकड़ते हुए इस पर सिलाई चला लेंगे। तो इससे हमको एक पाइपिंग तैयार करना है। तो नॉर्मल जैसे पाइपिंग लगता है वैसे ही इसको भी तैयार करना है। अब एक्स्ट्रा जो है उसको कट कर लिया। इस तरीके से देखिए अंदर के साइड फोल्ड करते हुए यहाँ पे फोल्ड करेंगे अंदर के साइड तो अपने आप एक पाइपिंग यहाँ पर तैयार हो जाएगा और वो एकदम पाइपिंग एक बराबर तैयार हो गए यहाँ पे।
तो देख सकते हैं कितना सुंदर ये पाइपिंग बनकर तैयार हो गया है। अब जो साड़ी का बॉर्डर था उसको हम कट कर लिए थे। अब एक तरफ से किनारे की तरफ से नीचे की तरफ से फोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा अंदर के साइड एक ही फोल्ड करना है क्योंकि ये अंदर के साइड चला जाएगा। तो यहाँ पे एक तरफ से फोल्ड कर लिए। अब दूसरी तरफ से भी इसका भी किनारे फोल्ड करके इसके ऊपर भी सिलाई चला लेंगे। तो दोनों तरफ से सिलाई चला कर कंप्लीट कर लिए। अब यहाँ पे छोटे-छोटे प्लेटें बनाना है तो इस तरीके से देख सकते हैं। किसी चीज़ से आप अगर बनाना चाहते हैं तो किसी चीज़ का सहारा ले सकते हैं, ऐसे भी हाथ से भी अच्छे से बन सकता है। तो ऐसे ही आधा आधा इंच के लगभग में यहाँ पे छोटे-छोटे प्लेटें बनाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम सारा प्लेटें बनाकर तैयार कर लिए। देखिए कितना सुंदर ये प्लेटें बन गया है। और अब इसको जो पेपर वाला हम डिज़ाइन बनाए थे उसको ले लेंगे और इस तरीके से बराबर करते हुए रख लेंगे। और इसको इस कॉर्नर पे भी देखिए पिन लगा लिए और इस कॉर्नर पे भी पिन लगा लेंगे। और यहाँ पे सिलाई चलाकर यहाँ इसको अटैच करना है। तो यहाँ पर ध्यान देना है जो सिलाई चलाना है एकदम फिनिशिंग के साथ चलाना है। और थोड़ा सा फुट को रिवर्स करके सिलाई चलाएंगे क्योंकि यहाँ पे जो सिलाई लगेगा वो मजबूती से लगेगा। तो यहाँ पे देखिए इसको लगा कर कंप्लीट कर लिए। अब पीछे से पेपर को निकाल लेंगे। आप चाहें तो बाद में भी निकाल सकते हैं, हम अभी निकाल लिए हैं। अब जो फ्रिल तैयार किए थे उस फ्रिल को ले लेंगे। यहाँ पे देखिए दोनों साइड हम चाक पीस से मार्क किए हैं। उसी मार्क पे रखते हुए ऊपर के साइड से आधा इंच से पौन इंच के लगभग में कपड़ा हम ऊपर के साइड छोड़ देंगे। उसके बाद से फ्रिल अटैच करेंगे। तो इसी तरीके से प्लेटें बराबर रखते हुए यहाँ पे अटैच कर लेंगे, इस मार्क से लेकर और उस मार्क तक अटैच करके फिर दिखाते हैं आपको। तो यहाँ पे देख सकते हैं अटैच कर लिए। फिर नीचे के साइड से भी सेम इसी तरीके से करेंगे। तो यहाँ पे जो ऊपर वाला प्लीट है वो आराम से दिख रहा है ना, उसको थोड़ा सा खींचते हुए उसको फिनिशिंग देते हुए यहाँ पे नीचे के साइड भी सिलाई लगा लेंगे। तो सेम जिस तरीके से ऊपर से लगाए हैं उसी तरीके से नीचे से भी सिलाई चला लेंगे। तो जितना प्लीट ऊपर रहेगा उतना ही नीचे भी बैठेगा। यहाँ पे ऊपर की साइड देख रहे हैं ना, तो पौने इंच के लगभग में हम कपड़ा छोड़ दिए हैं। अब यहाँ पे लेस लगाना, मैं एक क्लिप डिलीट हो गया था, नहीं पता चला कब डिलीट हो गया था तो मैं नहीं दिखा पाई। यहाँ पर मैं लेस लगा ली हूँ। तो सबसे पहले ये दो फ्रिल के ऊपर का लेस लगाई हूँ, उसके बाद से जो ऊपर शोल्डर से आ रहा है इधर साइड में मैं लेस थोड़ा कम कर दी हूँ क्योंकि इस तरीके से फोल्ड करके सिलाएगा तो यहाँ पे ज़्यादा मोटा हो जाएगा, इसीलिए मैं यहाँ से कट कर दी हूँ।
आप चाहें तो इससे पतला भी लेस लगा सकते हैं, डबल लाइन का भी लेस लगा सकते हैं। इसके बाद से यहाँ पे जो ट्रायंगल शेप बनाए थे उसके कॉर्नर पे मोती लगाना है, तो हम यहाँ पे गोल्डन कलर का मोती ले लिए हैं और इस तरीके से सुई धागे के सहारे से लगा लेंगे। ये गोल्डन है, आप चाहें तो किसी भी आप अपने ब्लाउज के मैचिंग के हिसाब से कोई भी लगा सकते हैं। तो ये सभी जो ट्रायंगल बना है ना उसके कॉर्नर पे लगेगा। ये कंप्लीट होने के बाद से इसका फाइनल लुक तो बहुत सुंदर लगेगा। तो इसी तरीके से सारे हम मोती को लगा लेते हैं, लगा तो इस पे सारे मोती को लगा लेंगे। या नीचे देखिए कमर पट्टी हम नहीं लगाए हैं तो कमर पट्टी को भी लगाकर कंप्लीट करके हम आपको फाइनल लुक दिखाते हैं। तो देखिए फाइनल कर लिए, ये रहा इसका फाइनल लुक। यहाँ पे आप डोरी भी लगा सकते हैं गला पे, हम भी लगाएंगे बाद में, पूरा फाइनल होने के बाद लगाएंगे। तो अभी मैं नहीं लगाई हूँ, फ़िलहाल इतना ही। और देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है ना। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरा आज का ये वीडियो कैसा लगा आप सबको, और लाइक करना तो बिल्कुल नहीं भूलिएगा। देखिए कितना सुंदर फिनिशिंग के साथ बन गया है, पहनने के बाद तो ये बहुत सुंदर पीठ पे लगेगा। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। तो आज का वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए।